अभी आपने एक न्यूज सुनी होगी कि भारतीय बॉन्ड्स को अंतरराष्ट्रीय JP Morgan global bond index में जगह मिल गई है। हम में से काफी लोगों के लिए ये काफी टेक्निकल हो रहा होगा, तो इस बात को समझना सबके लिए बहुत ही जरूरी है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बॉन्ड मार्केट और जो JP Morgan इंडेक्स है वो क्या है और कैसे इंडियन बॉन्ड्स को इस इंडेक्स में जगह मिलने से भारतीय बाजारों को काफी फायदा होने वाला है। सबसे बेसिक से शुरुआत करते हैं और समझते हैं कि बॉन्ड मार्केट और बॉन्ड इंडेक्स का क्या मतलब होता है। बॉन्ड्स की एनालॉजी को समझने के लिए चलिए एक उदाहरण लेते हैं म्यूचुअल फंड्स का, जिसमें आप अपना पैसा जमा तो कर रहे हैं म्यूचुअल फंड में, पर अंत में वह उस कंपनी के पास पहुंच जाता है जिसके स्टॉक्स उस म्यूचुअल फंड ने खरीदे हैं। अब इस पैसे का यूज कंपनी किसी भी तरह से कर सकती है, चाहे कैपेक्स के लिए या फिर अपना कर्जा कम करने के लिए। अब आपको म्यूचुअल फंड का ये कंसेप्ट तो समझ आ गया होगा, तब अब बॉन्ड का कंसेप्ट समझें। देखिए, देश चलाने के लिए सरकार को पैसा चाहिए होता है और वह पैसा सरकार या तो टैक्स कलेक्शन से पाती है या फिर डेट यानी लोन की मदद से। अब अगर गवर्नमेंट को लोन लेना है तब उसका तरीका क्या होगा, बस आप समझ गए। लोन लेने के लिए सरकार बॉन्ड जारी करेगी। बॉन्ड को हिंदी में अनुबंध पत्र या ऋण पत्र कहा जाता है, जिसका मतलब है कि सरकार में और पैसा देने वाले में एक करार हो जाता है कि भाई इस पैसे के बदले में आपको इतना इंटरेस्ट पे किया जाएगा इतने समय के बाद। तो अब आप समझ चुके होंगे कि बॉन्ड का मतलब क्या हुआ। बॉन्ड एक डेट सिक्योरिटी या प्रॉमिस नोट होता है जो सरकार इशू करती है पैसे उठाने और अपने खर्चों को सपोर्ट करने के लिए। ऐसा नहीं है कि ये केवल भारत में ही है, बल्कि हर देश में गवर्नमेंट बॉन्ड की मदद से ही पैसा उठाया जाता है। और शायद आपको पता ना हो कि बॉन्ड मार्केट शेयर मार्केट से भी काफी बड़ा होता है। पर अब सरकार बॉन्ड को जारी तो कर रही है, मगर उसे आप खरीद कैसे सकते हैं? बस यही आता है बॉन्ड मार्केट का काम, जहां पर सारे बॉन्ड की खरीद बेच होती है। अगर आप मेरी पिछली वीडियोस देखेंगे तो उसमें मैंने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और ट्रेजरी बिल्स का जिक्र किया है, जिन्हें आप एक प्रकार से बॉन्ड्स ही समझ सकते हैं और जो भारत सरकार जारी करती है। आप चाहे तो इन बॉन्ड्स को अपने डीमेट अकाउंट या फिर आरबीआई की रिटेल डायरेक्ट वेबसाइट से खरीद सकते हैं। मैंने आपको बताया कि बॉन्ड मार्केट काफी बड़ा होता है, पर अधिकतर लोगों को उसके बारे में पता ही नहीं होता। अभी हाल फिलहाल में यूएसए का बॉन्ड मार्केट सबसे बड़ा है। आप ऐसे देखें कि जहां भारतीय बॉन्ड मार्केट का साइज है लगभग दो ट्रिलियन यूएस डॉलर के आसपास, वहीं यूएसए का बॉन्ड मार्केट का साइज है 119 ट्रिलियन डॉलर्स का। वहीं अपना स्टॉक मार्केट का साइज है 3.3 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स का। अब आपको ये बॉन्ड मार्केट के बारे में समझ में आ गया होगा। तब आइए जानते हैं कि आखिर ये बॉन्ड इंडेक्स क्या होता है। देखिए, जैसे आप निफ्टी 50 इंडेक्स का उदाहरण लें, जिसमें सारे ब्लू चिप शेयर्स रहते हैं, उसी तरह से बॉन्ड इंडेक्स भी होता है, जिसमें तरह-तरह के पोर्टफोलियो वाले गवर्नमेंट बॉन्ड्स होते हैं। अगर अंतरराष्ट्रीय बाजारों की बात करें तब तीन बड़े बॉन्ड मार्केट्स हैं। पहला है ब्लूमबर्ग ग्लोबल एग्रीगेट इंडेक्स, फिर है JP Morgan global bond index, उसके बाद आता है एफटीएसई WGBI index. इसके अलावा भी काफी सारे bond index हैं। बॉन्ड मार्केट में अक्सर बड़े-बड़े निवेशक, फंड हाउसेस और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं और वह भी बहुत ही बड़ी मात्रा में। अब जैसे मान लें किसी इन्वेस्टर को बहुत बड़ा अमाउंट किसी बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है और ये राशि करोड़ों या अरबों में होती है, तब वह चाहेगा कि उसे कम रिस्क पर अधिक रिटर्न्स मिले। अब वह क्या करेगा कि इन bond index में इन्वेस्ट करेगा, जो उसके लिए काफी आसान होता है। इसे आप ऐसे समझें कि जैसे मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि कौन से स्टॉक्स लेने हैं, तब मैंने स्टॉक के बास्केट यानी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया और इन म्यूचुअल फंड में भी इंडेक्स फंड ले लिया। अब जैसे किसी इन्वेस्टर ने JP Morgan bond index में इन्वेस्ट किया, तब इस इंडेक्स में अब से भारतीय बॉन्ड्स भी रहेंगे और जो पैसा इस इंडेक्स में आएगा वह अब से भारत सरकार को भी जाएगा। इस तरीके से विदेशी पैसा भारत में आने लगेगा। अब आइए जानते हैं कि भारतीय बॉन्ड्स के JP Morgan index में जुड़ने के क्या मायने हैं। देखिए, अभी तक तो भारतीय बॉन्ड्स किसी भी ग्लोबल bond index का हिस्सा नहीं था, तो कई बार सरकार को मार्केट से पैसा उठाने में परेशानी होती थी, पर अब से नहीं होगी। अगर इस JP Morgan index की बात करें तो उसमें भारत के अलावा भी चीन, मैक्सिको, इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्राजील के साथ साथ ढेरों देशों के बॉन्ड्स मौजूद हैं। क्या आप जानते हैं कि भारतीय बॉन्ड्स का इस इंडेक्स में कितना वेटेज रहेगा? तो वह आएगा 10%। अब इस कैलकुलेशन पर गौर कीजिए कि JP Morgan global bond index का कुल मार्केट कैप है 236 बिलियन यूएस डॉलर्स। तब इसका मतलब है कि भारत को 22 से 30 बिलियन डॉलर मिलेंगे अपने निवेशकों से। वैसे JP Morgan ने कहा है कि अभी भारत के पास में 23 बॉन्ड्स हैं जिनकी कुल वैल्यू है 330 बिलियन यूएस डॉलर्स और ये भी एलिजिबल है bond index में जाने को। तो अब आपको इस बात का मतलब समझ आ रहा होगा। अब आइए बात करते हैं कि इस inclusion से भारत को और अल्टीमेटली स्टॉक मार्केट्स को क्या फायदा होने वाला है। सबसे पहला यह है कि अब से भारत को फॉरेन इन्वेस्टर्स मिलेंगे, जिसके कारण अधिक फॉरेन करेंसी भारत में आएगी। ऐसा इसलिए है क्योंकि JP Morgan global bond index पहले से ही काफी स्टेब्लिश्ड है अंतरराष्ट्रीय मार्केट्स में। अब जब भारत सरकार के पास में अधिक पैसा आएगा तब इसका मतलब सरकार ये पैसा और खर्च कर सकती है इंफ्रास्ट्रक्चर या अन्य किसी चीज पर, जिस पर उसे बाद में रिटर्न्स भी मिले। अब जब इंफ्रा स्पेंडिंग बढ़ेगी तब मार्केट्स कैसे पीछे रहेगा और इसलिए उसमें भी तेजी आ सकती है। हमने शुरुआत में ही बात की थी कि JP Morgan bond index के अलावा भी और कई सारे ग्लोबल bond index हैं, जैसे कि ब्लूमबर्ग और एफटीएसई। हो सकता है कि देखा देखी भविष्य में भारतीय बॉन्ड्स बाकी इंडेक्स में भी ऐड हो जाएं, तब तो पूछना ही क्या। अब यहाँ पर एक बात देखने वाली है कि जब भी कोई निवेशक बॉन्ड्स खरीदेगा तब उसे रुपए की वैल्यू में ही पे करना होगा। इससे हमारा रुपया भी भविष्य में बढ़ सकता है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि बॉन्ड खरीदी की वजह से रुपए की डिमांड बढ़ेगी और वह अधिक मजबूत हो जाएगा। अगर अपना रुपया अधिक बढ़ता है तब इसका मतलब है कि इंपोर्टेड गुड्स और सर्विसेज जैसे कि Crude ऑयल हमें सस्ता पड़ेगा और इससे हमारा करंट अकाउंट और फिस्कल डेफिसिट भी कम होगा। अब समझें कि इससे कैसे हमारा डेट बर्डन यानी कर्जा भी कम हो सकता है। देखिए, पहले सरकार जब भी बॉन्ड्स इशू करती थी तब उसके पास में सीमित खरीदार थे, इसलिए बॉन्ड्स को बेचने के लिए गवर्नमेंट को अधिक इंटरेस्ट देना पड़ता था, जिससे उनके ऊपर कर्ज का अधिक बोझ पड़ता था। अब से क्या होगा कि JP Morgan bond index में आने के बाद में इन्वेस्टर्स की संख्या बढ़ जाएगी और भारत सरकार अधिक डिमांड को देखते हुए कम इंटरेस्ट रेट में बॉन्ड इशू कर सकती है, जिससे बाद में उनका डेट बर्डन भी कम होगा। पहले जब भी सरकार बॉन्ड इशू करती थी तब अपने बैंक्स ही मुख्य खरीदार होते थे और अब से उनके ऊपर से ये बोझ भी कम हो जाएगा, जिससे वह अपने मेन काम पर ध्यान दे पाएंगे। इस तरह से आप कह सकते हैं कि भविष्य में इसका पॉजिटिव इंपैक्ट बैंकिंग सेक्टर के ऊपर भी आएगा। अब अगला फायदा है कि सबका भारत के ऊपर ट्रस्ट बढ़ेगा, क्योंकि इसकी क्रेडिट रेटिंग भी बढ़ेगी और हो सकता है भविष्य में स्टॉक मार्केट में एफआईआई इनफ्लो बढ़ जाए। देखिए, अभी तक तो आपको ये सब गुडी गुडी लग रहा होगा, पर क्या आप गेस कर सकते हैं कि इस कदम से क्या नुकसान हो सकता है? ये तो तय है कि भारतीय बॉन्ड्स के JP Morgan bond index में जुड़ जाने के बाद भारत में अधिक पैसा आने लगेगा, पर अगर पैसे का इनफ्लो अधिक है तब धीरे-धीरे करके महंगाई बढ़ने की संभावना भी हो सकती है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा काम रहेगा आरबीआई का कि वह कैसे अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को मैनेज करते हैं और महंगाई को कम से कम रखते हैं बिना ग्रोथ को डाउन किए हुए। अगर आप आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी को आसान भाषा में समझना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे आरबीआई महंगाई को कंट्रोल करती है, तब उसके लिए देखें यह वीडियो।